नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। दिन भर चलने वाले कारेकरम के दोरान लालू प्रसाद यादव ने करीब साढ़े तीन साल के बाद पहली बार पार्टी के कारेकरताओं को वर्चुल समबोधित किया। मुझे अफसोस है कि मैं आप लोगों के बीच नहीं आ पाया लेकिन बहुत जल्द आप लोगों के बीच में हमाएंगे। इसके साथ ही उन्होंने एल जेपी के दिवंगत नेता राम विलास पासवान को याद करते हुए उन्हें शृधांजली अरपित की। उन्होंने कहा कि हम दोनोंने साथ में काम किया है, हम दोनोंने संखर्ष भी किया है। लालू यादव ने ये भी कहा कि आपको मालूम है, राम विलास जी की जैनती है, हमारे साथी भारसरकार में मंत्री रहे, आज हमारे बीच में नहीं है, हम शोक व्यक्त करते हैं। हमोग, याद्व ने काम विलास जी करता है, अव्यक्त करते हैं। पुर्ष मोशार्श नियामा आपकेज। नेगे अधन वाक्ष्ण तरह भाक्ष्ण पुर्ष्ण। इस वावी चक्त प्रत्त अभुलेश्ट नहीं जित्माँबरा आपकेज। अधने मामाइक आपकेज़ पाक्ष्ण पाक्ष्ण। और भुदीमत अप्राम को कुरूब करें गया है, और आगे आखें इसको बढ़ाई है, अभी में नहां को बढ़ाई देता हूं, और यहार दी लिटाद में इनका देता हूं, और मैं सुर्दाना देता हूं, इस सरजचत्यें कि मैं आने के घिरे बिस्ने के आपसो गोड़ों आरजेडी के 25 में स्थापना दिवस कारेक्रम के पहले सांस्कृति कारेक्रम का यूजन किया गया इस कारेक्रम के दौरान भरत शर्मा व्यास ने भोशपूरी निर्गुन गई इस दौरान तेजस्वी यादव, शिवानन्द तिवारी, मनोज कुमार छा, डौक्टर कांती सिंग, उदै नरायन चौधरी, श्याम, रजक, समेत सभी लोगों में कारेक्रम को लेकर उच्सहा दिख रहा था सांस्कृति कारेक्रम समाप्त होते ही मंच पर तेजस्वी यादव समेत पार्टी के सभी बड़ी नेताओं को बुलाया गया तेजस्वी यादव, शिवा नंद तिवारी, उदै नरायन चौधरी, डौक्टर मनोज ज्जा, आदी निता मंच पर पहुँचे, इसके बाद लालू यादव ने कारेक्रम का उद्खाटन किया फिल्हाल इस खबर में इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिया बने रही है, वन इंडिया हिंदे के साथ